नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Uniform Civil Code की। पिछले महीने लॉ कमीशन ने बोला कि पब्लिक ओपिनियन, पब्लिक इनपुट आए और रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन जो धार्मिक संगठन है उनसे भी बोला कि आप Uniform Civil Code के बारे में अपनी राय दीजिए। अमेरिका और इजिप्ट से लौटने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ बात करते हुए Uniform Civil Code को पूरी तरह से एक पॉलिटिसाइज मुद्दा बना के फिर से रख दिया। धीरे धीरे अभी काफ़ी उस मुद्दे पे पोलराइजेशन फिर से हो रहा है। हिंदू मुस्लिम के बाइनरी से Uniform Civil Code के मुद्दे को देखा जा रहा है। Uniform Civil Code का मुद्दा जो है कोई अभी रिसेंटली ही नहीं कि कंट्रोवर्सी में रहा है, काफ़ी दशकों से हमारे राजनीति के केंद्र बिंदु बन के Uniform Civil Code रहा है। ये भारतीय जनता पार्टी के एक प्रमुख कोर हिंदुत्व इश्यूज में से एक है। हम लोग भी जो प्रगतिशील लोग हैं, जो जेंडर इश्यूज पे बात करते हैं, जो लोग सेकुलरिज्म की बात करते हैं, हमारे लिए भी अलग-अलग पर्सनल लॉ जो महिलाओं के प्रति डिस्क्रिमिनेटरी या फिर भेदभाव करने वाले होते थे, वो भी एक बड़ा मुद्दा था। लेकिन जैसे जैसे हिंदू राष्ट्रवादी और जो हिंदू नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये जैसे जैसे मजबूत हुए, उनकी राजनीति जिस तरह से डोमिनेंट होती गई, हम लोगों के स्टैंड्स में भी नुआंस्ड परिवर्तन आए हैं। हम उन नुआंस्ड परिवर्तन के बारे में बात करेंगे, किस तरह से हम लोगों की आ, सोच इवॉल्व हुई है उसके बारे में हम बात करेंगे। बात करेंगे, मेरे साथ हैं प्रोफेसर ज़ोया हसन, जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थी और बहुत ही लंबे समय से इन जेंडर इक्वालिटी और सेकुलर मूवमेंट के साथ जुड़ी हुई हैं। मुझे याद है कि हम लोग जब, मैं पर्सनली जब इस पेशे में नया नया पत्रकार बना था, वो वो दौर था जब कुछ ही दिनों के बाद शाहबानो का केस उन्नीस सौ पिचासी में बहुत जोर से उभर के आया। और शाहबानो का केस को अगर हम लोग देखते हैं तो हिंदू राष्ट्रवादी जो संगठन है, भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, आज जिस डोमिनेंट पोजीशन पे पहुंचे, बहुत हद तक उसकी वजह से जो वो रिवर्स पोलराइज कर करा पाए, वो एक कारण था। तो मुझे याद है कि जब शाहबानो के सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेके राजीव गांधी सरकार में जब रीथिंकिंग चल रही थी तो उसके विरोध में आपकी आवाज़ बुलंद थी। उस समय मुझे याद है कि Uniform Civil Code के जो डिबेट्स होते थे पर्सनल लॉ में रिफॉर्म्स की बात होती थी तो उसमें आपकी आवाज़ हमेशा सुनाई देती थी, आपके, आपको पढ़ने को मिलता था। तब हालांकि इतना इंटरनेट नहीं था, लेकिन तब भी अखबारों में, मैगजीन्स में, जर्नल्स में पढ़ने को मिलता था। मैं इस चीज़ को पूरा रिक्रिएट करना चाहता हूँ, तब में और अब में हम आप जैसे लोगों के ज़रिए, हम जैसे लोगों की किस तरह से समझ इवॉल्व हुई है। तो सबसे पहले तो हम समझने की कोशिश करेंगे कि शाहबानो के जजमेंट के बाद और उसके बाद जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुए, उस कॉन्टेक्स्ट में जेंडर पर्सपेक्टिव, विमेंस मूवमेंट और सेकुलर पर्सपेक्टिव से में पर्सनल लॉ और Uniform Civil Code की क्या पोजीशन थी?
देखिए, ये जो Uniform Civil Code और जेंडर जस्टिस का मामला है, ये तो बहुत पुराना है। ये मामला तो चल रहा है 1950 से, और जब हिंदू कोड बिल आया और उसमें हिंदू पर्सनल लॉज में रिफॉर्म किया गया, तो उसी वक्त उस खैर उसके ख़िलाफ़ बहुत अपोजिशन था हिंदू कंजर्वेटिव से, मगर उस इसके साथ साथ बहुत लोगों ने ये डिमांड की कि जब आप हिंदू पर्सनल लॉज को बदल रहे हैं तो फिर मुस्लिम पर्सनल लॉज को भी बदलना चाहिए।
जी। जी। बदलना चाहिए,
मगर बहरहाल वो नहीं किया गया, क्योंकि जवाहरलाल नेहरू के ये ख्याल था कि वो मौका सिर्फ पार्टीशन के बाद और इतना वायलेंस और टर्बुलेंस था, तो वो एक मुनासिब वक्त नहीं था कि Uniform Civil Code की बात आ, की जाए।
की जाए।
उसके बाद ये चलता रहा मामला, और फिर इसने, जैसा आपने अभी फरमाया कि जब ये शाहबानो का जजमेंट आया, जो कि एक प्रोग्रेसिव जजमेंट था, और क्योंकि और कोई इतनी बड़ी बात भी नहीं थी उसमें, उन्होंने महज ये कहा था कि मुसलमान डिवोर्सीज को मेंटेनेंस मिलना चाहिए।
प्रोग्रेसिव जजमेंट था, हाँ।
खैर, तो उस पर बहुत हंगामा हुआ।
हम्म।
और तो उस वक्त जो विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो आपका सवाल है, वो उनकी पोजीशन तो वही थी कि भाई ये वो सुप्रीम कोर्ट जजमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म।
अब ये जो पोजीशन बदली विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस की, क्योंकि इससे पहले women's organisations uniform civil code को भी सपोर्ट करती थी, शाहबानो जजमेंट को भी सपोर्ट किया, मगर मेरे ख़्याल में नब्बे के दशक में ये बदला जब से हिंदू राइट एक तरह से बहुत इन्फ्लुएंशियल और पावरफुल हुआ और हिंदू राइट ने Uniform Civil Code के मसले को एक तरह से अप्रोप्रिएट कर लिया।
हम्म। जी।
इससे पहले ये एक विमेंस इशू था, ये विमेंस इशू था, विमेंस राइट का मामला था, जेंडर जस्टिस का मामला था, मगर जब से हिंदू राइट ने इसको टेकअप इसको लिया, तो फिर ये एक पॉलिटिकल इशू बन गया, ये हिंदू मुस्लिम इशू बन गया।
जी। जी।
और तो उस अच्छा, और फिर उसके साथ साथ ज़ाहिर है जो जो हालात पैदा हुए जिसमें माइनॉरिटीज़ का का जो पूरी सिचुएशन थी, उनका जो स्टेटस था, उस पर प्रॉब्लम्स हुए, फिर वायलेंस इतना हुआ, माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़। तो तो फिर विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस का ये की पोजीशन ये हुई कि ये नहीं है कि जेंडर इक्वालिटी नहीं होनी चाहिए, मगर जेंडर इक्वालिटी के लिए यूनिफॉर्मिटी ज़रूरी नहीं है।
हम्म।
एम्फेसिस इक्वालिटी जो
State sponsored civil code common की कॉमनैलिटी या यूनिवर्सैलिटी की ज़रूरत नहीं है।
दो चीज़ें कहीं ये विमेंस ऑर्गेनाइजेशन की एक तरह की टू फोल्ड पोजीशन थी।
हाँ।
एक तो ये कि जेंडर जस्टिस जेंडर इक्वालिटी बहुत ज़रूरी है, मगर उसके लिए यूनिफॉर्मिटी या यूनिफॉर्म लॉज नहीं ज़रूरी, कॉमन लॉज होने चाहिए।
जी।
ये ये पोजीशन हुई।
जी। थोड़ा सा मतलब आ, मैं आपको मतलब चूंकि भारतीय जनता पार्टी की राजनीति को काफ़ी करीब से मैंने देखा है तो 1986 में लाल कृष्ण आडवाणी भारतीय जनता पार्टी के प्रेसिडेंट बनते हैं, अटल बिहारी वाजपेयी हट जाते हैं। वो उनका जो मई 1986 साल भर के करीब हो चुका है शाहबानो जजमेंट का आया के आए हुए उस जजमेंट को रिपील करने के की प्रोसेस भी चल रही थी लगभग उसी पीरियड में।
आए
बाबरी मस्जिद का ताला खोल दिया गया था हिंदुओं श्रद्धालुओं को फरवरी 1986 से वहाँ पे एंट्रेंस मिलने लगती है। तो उस समय जब प्रेसिडेंट बनने के बाद अपने पहले प्रेसिडेंशियल भाषण में लाल कृष्ण आडवाणी बोलते हैं कि भारतीय जनता पार्टी प्रतिबद्ध है आर्टिकल 370 को रद्द करने के लिए और इस देश में Uniform Civil Code को लाने के लिए। ये जनसंघ के मर्जर जनता पार्टी के बाद ये पहली बार भारतीय जनता पार्टी ने आ, ये जो हम बोलते हैं कि कोर हिंदुत्व इश्यूज की बात उठाई थी। 80 से लेके 1986 तक वो लोग गांधीयन सोशलिज्म के नाम से उसको ढूंढ रहे थे और उसके बाद से उसको वो परस्यू करते हैं और तब तक जो है राम जन्मभूमि आंदोलन जोर पकड़ चुका है। उन्नीस सौ सतासी के बाद से तो रोका नहीं गया और 1989 में तो दो लोकसभा के मेंबर से एकदम स्ट्रेट अवे 89 85 पे जाके भारतीय जनता पार्टी पहुंची और 91 में तो leader of opposition Lal Krishna Advani बन गए। तो ये प्रोसेस जो हुआ, तो हम ये समझना चाहेंगे कि मुझे याद है कि मैं पर्सनली उन पत्रकारों में से था जो आर्ग्यू करने लगे थे बहुत अपने आर्टिकल्स में जब अयोध्या के बारे में रिपोर्टिंग करते हुए, तो कि ये वक्त नहीं है कि Uniform Civil Code के बारे में हमको लिखना चाहिए कि ये आना चाहिए। उस पीरियड को समझना चाहते हैं कि जो थोड़ा बहुत कंफ्यूजन जो सेकुलर ग्रुप्स में था, तब ऑब्वियसली मतलब मैं अपनी कंफ्यूजन को समझना चाह रहा हूँ आप, आपसे कि वो कंफ्यूजन क्यों था, क्यों लगता था कि मतलब अभी हमको Uniform Civil Code की बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो अल्टीमेटली एक और आइडेंटिटी इशू बन के और उसको हिंदू राइट ला रही है।
देखिए, उसकी वजह तो यही है जो आपने अभी कही कि इसको जिस तरह से हिंदू राइट ने आ, लिया तो वो उन्होंने उसको जेंडर इक्वालिटी वुमेन्स राइट्स का इशू तो कहा किया नहीं। वो तो इसको देख रहे थे कि ये एक माइनॉरिटी राइट्स का इशू है और ये खाली माइनॉरिटी राइट्स का इशू नहीं है।
जी।
तो इसलिए मेरे ख़्याल में जो सेक्युलर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, सेक्युलर ग्रुप्स हैं, उनको ये लगा लगा कि इसका मिसयूज़ हो रहा है, इसको गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि हम लोग इस वक्त भी देख रहे हैं जिस तरह से जैसा आपने अपने शुरू के उसमें इंट्रोडक्शन में कहा कि प्राइम मिनिस्टर बाहर से आने के फ़ौरन अमेरिका से और इजिप्ट से आने के फ़ौरन बाद उन्होंने मध्य प्रदेश में जो पहली तकरीर की, एक तरह से इलेक्शन का ऐलान सा किया 2024 के इलेक्शन का, तो उसमें उन्होंने सबसे पहले ये मामला उठाया। तो ये जो है ये इशू बहुत पॉलिटिसाइज हो गया और ये ये इशू और ये इशू एक तरह से वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशंस के हाथ से निकल के पॉलिटिकल पार्टीज़ के उसमें चला गया। और देखिए शुरू से जो इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जैसा आपने कहा कि BJP के ती, तीन इश्यूज थे, आर्टिकल 370, अयोध्या में राम मंदिर और तीसरा Uniform civil code.
जी।
तो दो तो उन्होंने हासिल कर लिए, अब बचा ये तीसरा इशू। तो इसमें इशू इस वक्त ये है कि ये तो अब ये एक पॉलिटिकल इशू है और वो इनका कहना ये है कि जो एक एसिमेट्री है कि आपने हिंदुओं के लॉज को तो बदला, मुसलमानों के और माइनॉरिटीज़ के लॉज को नहीं बदला, और ये जो एसिमेट्रिकल ट्रीटमेंट है, अनइक्वल ट्रीटमेंट है, क्योंकि उनको ये लगता है कि समहाउ ये मुसलमानों को या और जो माइनॉरिटी के वो हैं, मज़हब के लोग हैं, उनको कुछ एडवांटेज है, कम से कम मर्दों को एडवांटेज है। मेरे ख्याल में तो अगर है भी तो औरतों को तो डिसएडवांटेज ही है, तो प्रॉब्लम्स तो हैं पर्सनल लॉ में। तो ये जो एसिमेट्रिकल ट्रीटमेंट है कि हिंदू को हिंदू रिफॉर्म हुआ, मुस्लिम रिफॉर्म नहीं हुआ, तो इसकी वजह से इनको एक वो मिल गया है, एक तरह का कहिए एक वो इशू एक मिला हुआ है। और तो ये एक तरह से ये सेक्युलर पार्टीज़ को भी शर्मिंदा करना चाहते हैं कि ये एक इशू है आ, उसका जेंडर जस्टिस का और आप लोग इसको नहीं ले रहे हैं। मगर देखिए शुरू से जो एक प्रॉब्लम था Uniform Civil Code में, ये 1950s में जब डिबेट शुरू हुआ उससे अब तक।
Uniform Civil Code का मेरे ख्याल से आज़ादी के पहले भी थोड़े बहुत जिक्र आते हैं अलग अलग डिबेट्स में।
हाँ, मगर जो असल में तो ये आया वही जब 1950s में हिंदू लीगल रिफॉर्म जब हुआ, तो शुरू से Uniform Civil Code जो है वो एक नेशनल इंटेग्रिटी का और नेशनल इंटीग्रेशन का इशू बन गया, बजाय इसके कि ये एक वुमेन्स राइट्स और वुमेन्स इक्वालिटी का इशू होना चाहिए था।
हाँ। हाँ। जी। हाँ।
और इसमें कोई शुबा नहीं कि ये है वुमेन्स राइट्स का इशू, मगर ये तो इसमें विमेंस विमेंस ऑर्गेनाइजेशन का बहुत अच्छा रोल था कि उन्होंने इसको नेशनल इंटेग्रिटी से हटा के उन्होंने एक इसको वुमेंस राइट्स के फ्रेम में रखा।
जी।
मगर वो जैसा आपने कहा 1980s में लेट 80s से वो दोबारा वुमेंस राइट्स के फ्रेमवर्क से नेशनल इंटेग्रिटी के फ्रेमवर्क में चला गया और जो अभी प्रधानमंत्री ने तकरीर की मध्य प्रदेश में उसमें तो ये बात उन्होंने क्लियरली हो गई क्लियर हो गई।
जी।
उन्होंने जब कहा कि एक ही ख़ानदान में दो लॉज तो हो नहीं सकते मतलब ज़ाहिर उनका ये था कि एक मुल्क में आ, दो लॉज तो हो नहीं सकते।
जी।
तो क्लियरली ये फिर से मामला नेशनल इंटेग्रिटी का ही आ, बन गया।
आप अगर bjp और संघ परिवार के लोगों की जिस तरह से Uniform Civil Code को वो लोग हिंदी में बताते हैं कि समान नागरिक संहिता, तो नागरिक वर्ड वहाँ पे आ जाता है जो आ, पता नहीं कि कितना सही है, कॉमन सिटीजनशिप वो उसकी बात आती है।
कॉमन सिटीजनशिप हाँ।
तो कहीं ना कहीं उसको वो लोग जोड़ते हैं। और भारतीय जनता पार्टी आज जिस डोमिनेंट पोजीशन में है उसके पीछे एक मेन आर्गुमेंट ये है कि आज़ादी के बाद से तमाम जो सो कॉल्ड सेकुलर पार्टीज़ हैं उसमें कांग्रेस को सबसे बड़े पार्टी मानते हैं और बाकी जो मानते हैं कि ये भी कांग्रेस के से ही मिले हुए हैं। ये बात अलग है कि भारतीय जनता पार्टी ने अलग अलग वक्त में जो दूसरे जो पार्टीज़ हैं उनके साथ अलायंसेस किए हैं, चाहे वो सोशलिस्टों के साथ 1960 के दशक में आपको जनसंघ के अलायंसेस आपको देखने को मिलेंगे, 67 में जो एसवीडी की संयुक्त विधायक दल की सरकारें बनी उत्तर भारत के कई सारे स्टेट्स में, उसमें पार्टिसिपेंट थे, साथ ही कोalition गवर्नमेंट चलाए जनता पार्टी में इन लोगों के साथ थे। तो खैर वो डबल स्टैंडर्ड्स हैं, उसकी बात हम अलग करें। तो कहीं ना कहीं ये हमेशा से भारतीय जनता पार्टी और इनके जो वो थे वो ये कहना चाहते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमानों का अपीजमेंट किया है और civil code, uniform civil code को जो अपोज किया जा रहा है वो अपीजमेंट को दर्शाता है।
यही है, बिल्कुल। जी।
आज के तारीख में भी यही कहा जा रहा है। मोदी जी की भाषण की जिक्र आपने किया, उसके बारे में एक कॉन्ट्रडिक्शन मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगा आपको और आपकी राय जानना चाहूँगा। वो आके बताते हैं कि साहब मैं अभी इजिप्ट गया था, वहाँ 90 परसेंट लोग सुन्नी मुसलमान हैं, उन लोगों ने ट्रिपल तलाक को पता नहीं कितने साल पहले, कई दशक पहले वो कानून ख़त्म कर चुके हैं। आप दुनिया भर के इस्लामी देशों को देखिए, वहाँ पे भी ये सब कानून ख़त्म हो चुके हैं, तो हिंदुस्तान में क्यों ये कानून ख़त्म नहीं होते?
हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं उनको लगातार अटैक किया जाता है पैन इस्लामिज्म अपनी लॉयल्टी मुल्क के बाहर, मतलब आपका होली लैंड तो बाहर है लेकिन आपकी पॉलिटिकल एफिलिएशन भी है। खिलाफत मूवमेंट को जो क्रिटिसाइज़ करते हैं, गांधी जी को जो क्रिटिसाइज़ करते हैं, वो भी इसी बात पे कि हिंदुस्तान का मुसलमान को आपने ग्लोबल मुस्लिम इशू के साथ जोड़ दिया। ये दिखाता है कि आपने 1920 से आपने मुसलमानों को अपीज़ किया है, कि उनको बोला है कि और मुसलमानों के मुद्दों को हम अपने में शामिल करेंगे तो आप हमारे साथ आ जाइए। ये एग्जैक्ट आर्गुमेंट उनका रहा है। तो ये डबल स्टैंडर्ड नहीं है कि एक तरफ तो आप हिंदुस्तान के मुसलमानों को अटैक कर रहे हो, लेकिन आप आके ये भी बोलो कि देखो दुनिया के मुसलमान ये करें तो आपको भी ये करना चाहिए।
नहीं देखिए, डबल स्टैंडर्ड तो है, मगर उसके साथ साथ देखिए दो चीज़ें और हैं। एक ये कि देखिए मुस्लिम पर्सनल लॉ में कोई चेंज तो हुआ नहीं, और चेंज निहायत ज़रूरी है, इसलिए कि मुस्लिम पर्सनल लॉ जो हैं वो हैं डिस्क्रिमिनेटरी, वो औरतों औरतों को इक्वल राइट्स नहीं हैं।
जी।
तो मुस्लिम पर्सनल लॉ को में चेंज होना चाहिए, रिफॉर्म होना चाहिए, मगर मसला ये है कि वो रिफॉर्म का क्या तरीक़ा है। जैसा आपने कहा कि क्या वो स्टेट स्पॉन्सर्ड रिफॉर्म होगा या मुसलमान ख़ुद करेंगे, और फिर उनका कौन रिप्रेजेंटेटिव है। अब हम तो ये नहीं समझते हैं कि All India Muslim Personal Law Board जो है वो सारे मुसलमानों को रिप्रेजेंट कर सकता है। खैर वो एक अलग मसला है, मगर एक ये बात तो हम लोगों को आ, मान मानना है, हम सभी मानते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन है और आ, इस डिस्क्रिमिनेशन
क्या हमको ये मानना चाहिए कि मुसलमान औरतों का डिस्क्रिमिनेशन मुस्लिम पर्सनल लॉ में बाकी धर्मों के महिलाओं से ज़्यादा है या कंपेरेबल है?
नहीं, अब अगर आप उसको हिंदू जो लीगल रिफॉर्म हुआ उससे कंपेयर करेंगे तो जाहिर है हिंदू लीगल रिफॉर्म में तो औरतों को बहुत सी राइट्स मिली हैं, बहुत से उसमें इनहेरिटेंस तक में मिली।
लेकिन इन प्रैक्टिस कितना हो रहा है वो देखने की बात है।
हाँ, वो एक अलग है, मगर इन इन थियोरी तो मिली, इन प्रैक्टिस ना हो मिली, मगर आ, अब और जो माइनॉरिटी मज़हब है उसके बारे में तो मुझे इतना नहीं इल्म नहीं है तो हम नहीं कह सकते, मगर इसमें तो कोई शुबा नहीं है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ तो डिस्क्रिमिनेट करता है औरतों के ख़िलाफ़, तो इसको बदलना चाहिए।
जी। जी। जी।
और मुस्लिम पर्स मुस्लिम ग्रुप्स ने, मुस्लिम लीडर्स ने माइनॉरिटी आइडेंटिटी के को एक तरह का कवर बना लिया है और वो चेंज नहीं कर रहे। मसलन निकाहनामा है, उस पर इतनी बात हुई, मैरिज कॉन्ट्रैक्ट, वो तक ये नहीं आ, बना पाए। तो ये एक मसला।
तो इसके लिए कैसे, मतलब कौन दबाव डाल सकता है और किस पे दबाव डाल सकता है
देखिए हमें लगता है इसके दो दो ही आ, दो दो
कि हम हम state sponsored uniform civil code के खिलाफ हैं, तो हमको पूछ सकते हैं कोई कि फिर आपका क्या प्लान है, कैसे करेंगे आप?
ठीक है, तो यही हम कह रहे हैं ना। तो फिर इसमें आ, मुस्लिम ग्रुप्स और ऑर्गेनाइजेशंस को ख़ुद ही एक पहल करना चाहिए कि आप इंटरनल रिफॉर्म करिए। एक तरह का <clears throat> women's groups में सिविल सोसाइटी में एक कंसेंसस है कि चेंज होना चाहिए, मगर चेंज जो है वो इंटरनल रिफॉर्म कम्युनिटी खुद करे, तो फिर कम्युनिटी कुछ इनिशिएटिव तो ले। अच्छा, अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ जो हुई है, दूसरी चीज़ वो ये है कि पिछले पंद्रह सालों में, ये शाबानों के बाद की बात है, शाबानों में तो आपने कहा ही कि एक विमेंस एक्टिविज्म थी और विमेंस ग्रुप्स एक्टिव थे वगैरह, मगर अब फिर से आप देखिए पिछले आठ दस साल में दो तीन ग्रुप्स, हाँ दो तीन ग्रुप, बेबाक कलेक्टिव है और एक ये महिला एक वो आंदोलन वो है ग्रुप है जिसमें ज़किया सोमन ज़किया सोमन वगैरह हैं जिन्होंने ट्रिपल तलाक पे काफ़ी काफ़ी वो किया।
हम्म। जी। बिल्कुल। मुद्दे आए बिल्कुल। जी। जाक ज़किया ज़किया
तो ये किसी किसी सूरत से आपको इंटरनल रिफॉर्म के प्रोसेस को शुरू करना होगा, जो कि आपने नहीं किया। और इसमें इंटरेस्टिंगली और आ, हिंदू कंजर्वेटिव्स और मुस्लिम कंजर्वेटिव्स मिले हुए हैं, और वो ये कि वो पर्सनल लॉ को इतनी अहमियत देते हैं कि मुसलमान कहते हैं कि पर्सनल लॉ हमारी माइनॉरिटी आइडेंटिटी है,
हम्म।
हिंदू कंजर्वेटिव ग्रुप्स कहते हैं कि जब तक पर्सनल लॉ रहेगा तब तक यूनिफॉर्मिटी नहीं हो सकती है वगैरह वगैरह।
हम्म।
मगर इशू तो ये है कि ये इम्पोर्टेंट है, मगर उसके साथ साथ क्या अगर आपने ये सब कर भी लिया, Uniform Civil Code आप ले आए, फ़र्ज़ करिए आपने अगले आ, अगले पाँच छः महीने में पास कर दिया, तो उससे क्या हिंदुस्तान की औरतों की जो इकोनॉमिक पोजीशन है वगैरह जो स्टैंडिंग है उससे वो बदल जाएगी।
सेशन में ले आए हाँ। समाज में जो स्टैंडिंग है।
देखिए मुसलमान औरतों के बहुत से मसले हैं और उनमें एजुकेशन एक बहुत बड़ा मसला है, उनके पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है, इनकम नहीं है, उनके पास ऑटोनॉमी नहीं है, क्योंकि बहरहाल मुस्लिम फैमिलीज काफ़ी पेट्रियार्कल हैं और मुसलमान औरतों की फैमिलीज़ के अंदर अब इस वक्त तो हम लोग उनकी बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने कहा ये सबके लिए है, मगर इस वक्त क्योंकि मुसलमानों की बात कर रहे हैं तो इसलिए मैंने आपको इशारा किया।
जी। जी। ये सिर्फ़ मुसलमान परिवार क्यों पेट्रियार्कल है? हिंदू परिवार नहीं है पेट्रियार्कल है। हाँ। हम्म। हाँ नहीं मतलब मैं वही मैं as a point of clarification मैंने उसको बोला।
तो देखिए तीन तीन हाँ हाँ ठीक है, तो आप सही I completely agree. तो तीन चीज़ें, एक है एजुकेशन, दूसरा है एम्प्लॉयमेंट, तीसरा है ऑटोनॉमी। ये तीन इशू और मोबिलिटी, ये तीन जो इशू, चार इश्यूज हैं ये मुसल मुसलमानों मुसलमान औरतों के लिए, सभी औरतों के लिए, जैसे आपने बिल्कुल सही कहा, वो बहुत अहम है।
जी। चार इश्यूज़ हैं।
तो अब Uniform Civil Code, आप ये बताइए कि क्या वो एजुकेशन बढ़ाएगा, क्या वो उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ देगा, कि शायद क्या उनकी मोबिलिटी उससे बढ़ेगी? आप ये कह सकते हैं कि शायद थोड़ी बहुत ऑटोनॉमी उनकी बढ़ जाए, इसके अलावा तो इससे कुछ नहीं होने वाला है। अच्छा, इस वक्त एक जो बहुत बड़ा इशू है औरतों के सामने, खाली मुसलमान औरतों के सामने नहीं, वो ये जो डिक्लाइन है वुमेन्स एम्प्लॉयमेंट में, एक ड्रामेटिक, उससे पहले से चल रहा है।
हम्म खास तौर से कोविड के बाद से। हाँ।
ड्रामेटिक डिक्लाइन है एम्प्लॉयमेंट में कि इस वक्त साउथ एशिया में शायद मसलन बांग्लादेश के मुकाबले में यहाँ बहुत कम है विमेंस एम्प्लॉयमेंट और अगर आप उसको वर्ल्ड वाइड लेवल पे देखें तो तकरीबन हिंदुस्तान में बहुत ही कम एम्प्लॉयमेंट है औरतों का।
जी।
अब उसकी बहुत सी कॉम्प्लेक्स वजूहात हैं।
हम्म।
तो अब इशू ये है कि क्या Uniform Civil Code अगर आप ले आएंगे तो उससे क्या औरतों का एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा?
बढ़ जाएगा यानी।
तो ये सारे इश्यूज जो हैं इनको हमें हमें इनकी तरफ भी ध्यान देना।
देखिए, सरकार या भारतीय जनता पार्टी के लिए तो Uniform Civil Code को हर बार चुनाव के पहले लाया जाता है। पिछली बार 2018 में काफ़ी हल्ला हुआ था, उसके बाद मामला ठंडा पड़ गया और फिर से अभी पाँच साल बाद 2023 में फिर से ये इशू को गरमाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अगले साल लोकसभा के चुनाव है।
और आप ये देखिए जो आपने जैसा क, आपने जैसा कहा कि Uniform Civil Code तो इनके एक तीन इश्यूज में है। अब ये साढ़े नौ साल से सरकार में है, आपने साढ़े सौ नौ साल में तो Uniform Civil Code के सिलसिले में कुछ किया नहीं, बल्कि एटीन्थ लॉ कमीशन जो था आ, नहीं हाँ उन्होंने तो बाकायदा कहा कि हाँ ट्वेंटी फर्स्ट हाँ जिस तो उन्होंने तो बिल्कुल not desirable, बल्कि उन्होंने तो ये कहा कि डाइवर्सिटी जो है वो एक साइन है रोबस्ट डेमोक्रेसी का।
हम्म। उसने तो बाकायदा हाँ हाँ ट्वेंटी फर्स्ट दो हज़ार ट्वेंटी फर्स्ट लॉ कमीशन 2018 अगस्त में उनकी रिपोर्ट थी कि नाइदर नेसेसरी nor हाँ। जी बिल्कुल। दुनिया भर में तो डाइवर्सिटी की तरफ लोग वापस जा रहे हैं।
अब आपने लॉ कमीशन रिकॉन्स्टिट्यूट किया, नया लॉ कमीशन बना और उन्होंने फ़ौरन ये सब किया।
जी।
अच्छा चलिए ठीक है, वो रिकमेंडेशन भी करें तो अगर अब आप और आपने लोगों से ओपिनियन मांगा और कहते ये हैं कि पता नहीं कितने लाख लोगों ने अपने ओपिनियंस पिछले पंद्रह दिन में या बीस दिन में दे दिए, मगर ओपिनियन किस चीज़ पे दे रहे हैं? क्या येस एंड नो का सवाल है? भाई ओपिनियन तो आप जब देंगे जब कोई ड्राफ्ट है, कोई ड्राफ्ट है नहीं और ओपिनियन आप मांग रहे हैं, तो इसके माने ये कि ये तो येस एंड नो का हो गया कि आ, कि Uniform Civil Code होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, तो दस लाख लोगों ने कह दिया होना चाहिए।
अगर ड्राफ्ट हो सामने। अच्छा, ए, एक चीज जो है, हम बात कर रहे थे, आपने ट्रिपल तलाक कानून की बात की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण की भी बात की जो उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के लोगों को दी। पहली बार नहीं था ये, 2019 ऑनवर्ड जब से ट्रिपल तलाक पे जो इलीगलाइज करने का जो कानून पास हुआ, उसके बाद से अपने आप को पेश किया हमेशा भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि मैं मुसलमान महिलाओं का रक्षक हूँ, मैंने उनको पता नहीं कितनी परेशानी से, कितनी खराब व्यवस्था से रेस्क्यू किया है। ये जो नैरेटिव है, इसके बारे में आपका क्या कहना है कि क्या इसमें स्पेसिफिक सवाल ये होता है, क्या मुसलमान महिलाओं के लिए आप कुछ ठोस कदम ले सकते हैं उनकी स्थिति को उभारने के लिए बगैर एंटायर कम्युनिटी को टारगेटिंग रोके हुए?
नहीं देखिए इसमें इस, नहीं देखिए जहाँ तक ट्रिपल तलाक का मामला है उसको तो बदलना चाहिए था।
जी बिल्कुल।
इसमें कोई शुबा नहीं कि वो तो नहायत ही एक गलत और एक अनडिज़ायरेबल चीज़ थी कि आप बैठे बैठे फ़ोन पे आ, कह दें तीन बार तलाक और तलाक हो जाए।
जी।
तो वो तो बिल्कुल गलत था और उसकी वजह से एक तरह की अबैंडनमेंट का इशू था। तो उसको तो बदलना चाहिए था मगर उसको आप लीगल और सुप्रीम कोर्ट ने तो उसको अबॉलिश कर ही बंद ही कर दिया था। उसके बाद जो कुछ भी आपने किया वो कोई इतना ज़रूरी तो था नहीं। और दूसरे आपने जो उसको क्रिमिनलाइज कर दिया तो उसके बाद अब हमने देखा नहीं है इसलिए मुझे इल्म नहीं है कि कोई स्टडीज़ हुई हैं इसके बारे में या नहीं कि क्रिमिनलाइजेशन जो हुआ है ट्रिपल तलाक का उसके बाद उससे क्या फ़र्क पड़ा है उससे कोई फ़ायदा हुआ है या नहीं। मगर जहाँ तक इन प्रिंसिपल ट्रिपल तलाक को अच्छा हुई हैं।
थोड़े बहुत एम्पेरिकल स्टडीज़ मैंने देखे जिनके बारे में लिखा गया purely at a personal level किसी स्कॉलर ने कहीं जाके कुछ सर्वे किया कुछ लोगों से बात करके बहुत सिस्टमिक स्टडी नहीं है। लेकिन जो चीज़ उभर के आ रही है कि मुसलमान औरतें अगर जाती हैं कि उनके खिलाफ ट्रिपल तलाक करके उनके हस्बैंड ने डिवोर्स कर दिया केस रजिस्टर कराने में बहुत दिक्कत होती है।
जी बिल्कुल सही कहना यही लोग बिल्कुल आपने सही कहा। तो इन्होंने जो क्रिमिनलाइज किया वो प्रॉब्लम हो गया।
वो भी प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि आप लास्ट रिकन्सिलेशन की लास्ट पॉसिबिलिटी को बंद कर दे रहे हैं।
एग्जैक्टली, तो वो आपको अबॉलिश तो कर ठीक किया वो तो और जैसा आपने इशारा किया कि ज़्यादातर मुसल, मुसलमान ममालिक में ये नहीं ये नहीं था ये वहाँ पे ख़त्म हो गया था तो ये तो ठीक किया। मगर उसके बाद अब ये कहना कि ये सरकार जो है मुसलमान औरतों के लिए की दोस्त है और उनका उनकी मदद करना चाहती है तो देखिए वो तो फिर मामला वही हो गया ना कि आप ये समझते हैं कि खाली मुस्लिम पर्सनल लॉ जो है मुसलमान औरतों का मसला है।
हम्म।
ऐसी बात नहीं मुसलमान औरतों के अब देखिए एजु एजुकेशन है अब अगर कोई लड़की हिज और
और भी मसले हैं। हाँ। सिक्योरिटी है उनके उनके परिवार के बाकी लोगों की सिक्योरिटी है।
नहीं और देखिए ये जो हिजाब की गैर ज़रूरी आपने कंट्रोवर्सी कर्नाटका में पैदा की वो तो एक तरह से एजुकेशन के ख़िलाफ़ ही गई उन लड़कियों के एजुकेशन के ख़िलाफ़।
जी। जी। जी।
अब हिजाब पहनना चाहिए या ना पहनना चाहिए वो एक अलग वो है उसमें हमारी एक एक पोजीशन है मगर ठीक है बहुत से लोग पहनना चाहते हैं तो उनको वो आप उनको रोक नहीं सकते हैं उनको
हाँ। नहीं, उस तरह के उस तरह के रिवाज हिंदू समाज में भी हैं और कम्युनिटीज में भी हैं।
हाँ और अगर वो उसको पहन के जाके स्कूल जा रही हैं तो देखिए इशू हिजाब नहीं इशू ये है कि वो स्कूल जा रही हैं वो स्कूलिंग उनकी ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
तो अब इशू तो ये है कि आपने क्या ठोस क्या कदम उठाए हैं मुसलमान औरतों के लिए सिवाय ट्रिपल तलाक के और वो भी माफ़ कीजिएगा सुप्रीम कोर्ट ने तो कर ही दिया था। आपने तो उसमें अपना एक क्रेडिट लेने के लिए आपने अपना उसमें वो डाल दिया मगर वो ठीक है वो तो बदलना था।
हम हिंदुस्तान में आज इस दौर से गुजर रहे हैं कि हमने कभी इतनी एक्सट्रीम और वायलेंट टारगेटिंग ऑफ रिलीजियस धार्मिक अल्पसंख्यकों के खिलाफ इतनी किस्म की टारगेटिंग कभी नहीं देखी जिस तरह से हो रहा है। कांवड़ यात्राएं चल रही हैं आजकल, आप सब लोगों ने पूरे दुनिया में वीडियो देखा गया है कि एक मुसलमान दंपत्ति को गाड़ी से उतारा गया, उनको ह्यूमिलिएट किया गया, उनकी गाड़ी उल्टा दी गई और उसको पीट पीट के उसको डैमेज कर दिया। तो इस तरह की तमाम चीज़ें देखने को मिलती है। आज से दिसंबर 2021 में हरिद्वार के एक मीटिंग में एक काफ़ी रिप्रेजेंटेटिव नेता हेट स्पीच डिलीवर करते हैं। सरकार, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, किसी की तरफ से एक वर्ड ऑफ कंडेमनेशन नहीं आता है। तो भारतीय जनता पार्टी एक तरफ तो पंजाब जैसे स्टेट्स में अपने पार्टी के बाहर के लोगों को अपना स्टेट का प्रेसिडेंट बना रहे हैं, जैसे आ, आ, मिस्टर जा, जाखड़ को इन्होंने अभी प्रेसिडेंट बनाया है, और दूसरी तरफ आ, बिल्कुल एक तरह से एक विजिलांते ग्रुप्स को खुला छोड़ के रखा हुआ है, खुली छूट दे के रखी हुई है।
हम्म हम्म। फुल खुली छूट दी है, खुली।
तो इस माहौल में और ये जानते हुए कि जेंडर जस्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से रिफॉर्म्स होने चाहिए, खास तौर से जो सेक्युलर और जो प्रोग्रेसिव ग्रुप्स हैं उनकी क्या रणनीति होनी चाहिए? मेरा आखिरी सवाल ये आपसे।
देखिए, ये ये जो सब कुछ माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ और ख़ास तौर पे मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है, डिस्क्रिमिनेशन और बहुत सी वायलेंस वगैरह, एक तरह का सबॉर्डिनेशन उनका जो, जो हो रहा है और एक्सक्लूजन पब्लिक स्फीयर से, एम्प्लॉयमेंट, हाँ
जी जी। हाँ, मुसलमान ट्रेडर से सामान नहीं खरीदना, उनका बॉयकॉट होना, बिल्कुल
हाँ, तो वो उनका इकोनॉमिक एक्सक्लूजन हो रहा है। तो ज़ाहिर है ये जो पूरा माहौल पैदा हुआ है, तो ये इसकी वजह से भी लोग जो हैं इस मामले में, Uniform Civil Code के मामले में या जेंडर जस्टिस का जो एक बहुत ही अहम इशू है, उसमें लोग तकल्लुफ़ कर रहे हैं, लोग पीछे हट रहे हैं।
हट रहे हैं कि कहीं इससे हिंदू आ, हाँ,
वो इसी वजह से उनको और शय न मिले उससे, जिसको कहते हैं, हाँ, और उसमें और शय ना मिल जाए उनको।
हिंदुत्ववादियों को और न ताकत मिल जाए।
तो इस वजह से अच्छे अच्छे लोग जो जो प्रोग्रेसिव प्रगतिशील जो लोग हैं, उनको भी ये लगता है कि भाई ये वक्त मुनासिब नहीं है। मगर देखिए अब हालात जो हिंदुस्तान में पैदा हो गए हैं, अब ये कहना कि कौन सा वक्त मुनासिब होगा, ये कहना तो बहुत मुश्किल है। इसलिए कि बहरहाल हिंदू राइट की फोर्सेस, जैसा आपने कहा, बहुत पावरफुल हैं। तो अब ये सोचना कि ये पाँच छः साल में बिल्कुल कमज़ोर हो जाएंगी, ये तो मेरे ख़्याल में एक इल्यूजन इल्यूजनरी वर्ल्ड में रहना है।
जी।
तो इसकी वजह से मुझे लगता है कि देखिए विमेंस ऑर्गेनाइजेशंस को भी थोड़ा सा और इस मामले को, जो जेंडर इक्वालिटी का मामला है और जेंडर जस्टिस का जो इशू है, जैसे वो पहले जिस तरह से उसको टेकअप करते, बजाय इसके कि खाली आप डिफेंड करें, आपको ये और ज़्यादा इनिशिएटिव लेना हो चाहिए और एक तरह से ये पूरा जेंडर जस्टिस के इशू को टेकअप करें।
हम्म।
और जैसा हम लोगों ने आ, आ, पहले भी इस पे अभी जो बात की कि इसमें आ, और और उनको मुस्लिम वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशंस के साथ और शायद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के साथ भी बातचीत करनी चाहिए।
जी।
हालांकि वो रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, हम तो उनको नहीं मानते हैं कि वो मुसलमानों की के रिप्रेजेंट, मगर हाँ एक तरह का ये, एक तो ये वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट ने उनको लेजिटमेसी और ख़ासतौर पे कांग्रेस ने उनको लेजिटमेसी दी शाबानों के ज़माने में।
जी। हाँ, लेकिन जब तक एक पोस्ट पे बने हुए हैं और उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है, उनको तो हाँ लेजिटिमेसी दी है।
उससे पहले तो आपने इनका कोई इतना नाम नहीं सुना होगा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का।
जी। जी।
वो क्योंकि उनसे बातचीत वगैरह की तो उनको एक एक वो मिल गई लेजिटमेसी। मगर बहरहाल तो अब वो हैं तो वहाँ पे तो एक ऑर्गेनाइजेशन तो कम से कम है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपको हमेशा अपने उसमें ध्यान में फंडामेंटल राइट्स को रखना है, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सबको इक्वल राइट्स देता है।
जी।
तो हमें उसी उसको एक मिरर, आईना बना के अपने सामने उसे एक आईने के तौर पे रख के, आखिर में बात यह है कि ठीक है, ये बात सही है कि यूनिफॉर्मिटी के माने इक्वालिटी नहीं होता है, तो फिर आप ये दिखाइए कि डाइवर्सिटी से भी इक्वालिटी हो सकती है।
सही बताया आपने प्रोफेसर ज़ोया हसन, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मतलब बहुत ही सरल तरीके से एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स मुद्दे को आपने समझाया। तो ये है चैलेंज आज के हिंदुस्तान में सेकुलर और प्रगतिशील ताकतों की, कि किस तरह से मेजॉरिटेरियन फोर्सेस के साथ भी लड़ते रहें और किस तरह से जेंडर जस्टिस के लिए भी किस तरह से आवाज़ को सबसे बुलंद तरीके से उठाएं ताकि कोई और आपके जो ओरिजिनल एजेंडा है उसको कोई और हाईजैक ना कर ले।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
नमस्कार।